श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दर्शकों, रविवार का दिन सूर्य देव का होता है। इस दिन आप रविवार के उपाय करके सूर्य के शुभ फलों की प्राप्ति कर सकते हैं। जानिए उपाय। सबसे आसान और सबसे सरल पद्धति है सूर्य को जल चढ़ाना। यदि आप रविवार के दिन सूर्य देवता को तांबे के लोटे से जल अर्पित करते हैं, जल अर्पित करने से पहले उस जल में आप थोड़ा सा कुछ मीठा मिला लेते हैं, यानी गुड़ या शक्कर, तो वह अति शुभ फलदायी होता है। सूर्य मंत्रों का जाप भी कर सकते हैं। यदि कुछ ना आता हो तो ओम सूर्याय नमः का जाप करते करते आप सूर्य को जल अर्घ दें। रविवार के दिन बाजार से 3 झाड़ू खरीदें और अगले दिन ब्रह्म मुहूर्त में उसे उठकर इन झाड़ुओं को घर के पास स्थित किसी भी मंदिर में रख आएं। बस ध्यान रखें, ऐसा करते हुए आपको कोई देखता ना हो। ऐसा करने से आपके घर में धन धान्य के कोई कमी नहीं छोड़ेगी लक्ष्मी माँ, क्योंकि झाड़ू का उपाय लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए किया जाता है और माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। बस आप इतना सा उपाय करें और देखें आपका घर धन दौलत से कैसे भर जाएगा। रविवार की रात को सिरहाने पर दूध का एक गिलास रखकर सो जाएं और सुबह उठकर उस दूध को बबूल के पेड़ की जड़ के नीचे डाल आएं, या फिर बबूल ना हो तो पीपल के पेड़ के नीचे डाल आएं। ऐसा करने से आपके दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की होने लगेगी। इस दिन अपनी मनोकामना को बरगद के पत्ते पर लिखकर कहीं बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी, साथ ही में आपके स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां भी दूर होंगी। रविवार की शाम को पीपल के पेड़ के नीचे 4 मुखी वाला दीपक जरूर प्रज्वलित करना चाहिए और यह दीपक आटे से बनाना चाहिए। ऐसा करने से यश, धन व समृद्धि प्राप्त होती है। तो दर्शकों, ऐसे ही कई उपाय हैं जो हमने पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा बताए हुए हैं और आपको हमारे चैनल पर और भी कई उपाय मिल जाएंगे जो हमारे द्वारा बताए गए हैं पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा के। आप उन उपायों को भी देखिएगा और अपने जीवन में आ रही परेशानियों का समाधान निकालिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।